Hello friends, good evening मैं आज जमसेदपूर का एक दूसरी नरसरी का भीजीट करने आई हूँ यह एक आंगन ब्याडी केंद्र है यहाँ पे यह नरसरी चल रहा है तो यहाँ पौधे मुझे बहुत सुंदर सुंदर लग रहे हैं और सभी पौधे एकदम पूसे हैं तब खुश दिखाई दे रहे हैं और एक से एक पौधे हैं यह देखिए आजिका का यह पूरा भर्याइटी है उधर है आपका कृष्मस ट्री और इधर लेटी पाम और इधर अमरेला पाम यह देखिए Christmas है, बहुत सुंदर, साम हो गई है, फिर भी आप लोगों को दिख रहा होगा, यहां से लेके वहां तक पूरा Christmas tree है, friends, और इधर पूरा Amrela, और उधर पूरा Chinese Amrela भी बोलते हैं, Amrela Pam बोलते हैं, उधर पूरा Pam का ही variety है, देखिए एक से एक सुंदर पौधे ह मन खुश हो जा रहा है, मैं पहली वार इस नरसरी में आई हूँ, तो मैं इसने सोचा कि आप लोगों को भी इसका भीजिट करा दूँ, तो आईए और आगे बढ़ते हैं, यह देखिए इधर भी पाम ही है, लेडी पाम, बहुत का तो मैं नाम भी नहीं जानती, फ्रेंट, लेकिन बहुत सुंदर नरसरी है, मैं पहली वार आई हूँ, और पूरा का भीजिट कराना तो असान नहीं है, फिर भी मैं कुछ-कुछ पौधों को करा दे रही है, और पूरा इस तरह से इसका लुक दिखता है, यह देखिए, यह देखिए फ्रेंट्स, और हैंगिंग प् यह देखिए, जेट का कितना सारव है, यहां पे है, और सब कितने बड़े हो गया है, और इधर हैंगिंग प्लांट है, बहुत ही सुंदर-सुंदर है, साम हो गई है, फिर भी आप लोगों को दिख रहा होगा, हैंग करता हुआ, किता सुंदर लग रहा है, वैंडरिंग ज और यह देखिए, ट्रैंगल हाट, यह भी ट्रैंगल हाट का ही, बिलोव हैं, ना क्या बोलते हैं, सबको नाम ना भी ठीक से याद नहीं आ रहा है, मेरे घर पे है यह पौधा, और यह भी है, यह ट्रैंगल हाट भी है, बेंडरिंजू भी है, और आप लोगों को मैं दिख हाती हूँ, जेट का तो बहुत ही यहाँ भराइटी है, बहुत ही है, एक से एक, यह मनी प्लांट है, और इधर सारे के सारे, यह देखिए, सब पाम है, पाम का भराइटी है, और जेट का तो बहुत ही सुन्दर लग रहा है, उधर है, वह देखिए, टेफिन बेगिया का, और एक लीमा का बहुत सारा प्लांट है एक देखिए और आप लोगों को हैंगिंग प्लांट में दिखाती हूँ फ्रेंड्स, यह देखिए बहुत ही संदर संदर है और मन खुष हो जाएगा फ्रेंड आप लोगों का भी एस अब देखके हेलो फ्रेंड्स यह देखिए एक से एक है एगो लीमा का आप लोगों को दिखाती हूँ और बहुत ही सुन्दर और खुबशूरत पौधा है फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखिए और आगे चलती हूँ प्रेंड्स प्रेशीना यहां भी हैंगिंग है यह सुट पोटाइटो है ग्रीन वाली यह देखिए एक ग्रीन वाली सुट पोटाइटो है यह है यह देखिए अच्छा लग सिंगोनियम का और यह सुट पोटाइटो पिंक वाली सिंगोनियम है यह मनी प्लांट यह तो दस से बारह वाला फूल है यह जेट का है इतों खहले तो पिंग रहे हृए है खुरस चारली गली होलते है चारली का अच्छा लग रहाग उधर भी हैंगिंग में बहुत सारे हैं, मैं दीन में कभी आऊंगी तो आप लोगों को दिखाऊंगी, नर्शरी का विजिट, आईए, उधर से हम लोग देखते चलते हैं, तो बहुत साम हो गया है, किसी दिन दीन में आएंगे तब दिखाएंगे, मौन स्पेरा का, यह लेमा, लेमा है, लीली प्लांट है, इस लीली, और यह ट्रैंगल हाट है, यह चारली का है, और यह भी ट्रैंगल का ही एक वेराइटी है, यह परपल स्वीट पोटाइटो, अच्छा लग रहा है, यह फर्न है, इसका नाम मुझे नहीं मालूप, यह देखिए, यह मोर पंखी, जिसको जाओ भोलते हैं, और दीदी, वो लीपिस्टिक एग लीमा है, लाल पत्ता वाला जो एग लीमा था, यह एग लीमा ही है, छोटा वेराइटी है, इसका एक लाल पत्ता वाला आता है, इसका इसका अलग है, अच्छा इसका नाम क्या है इसका नाम तो पता निया पर इसके ऩारेंडर तेल इसका पता है? सब भहिया बता दिया कर देँछा अच्छा अब को नहीं पताना? अश्चा आपको नहीं पताना? यह नहीं कुर साथ जीलwriting को घेक्टी और मीजियो मैं चो पहान बेख देख लोगने कि मैं पहली बार आई हुआ है इस नर्शरी में और मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है यहां पॉट भी बहुत अच्छा पॉट भी है प्लांट थोड़े मंगे लग रहे हैं लेकिन बहुत सुंदर सुंदर है और हेल्दी प्लांट है यह देखिए यह सूट पोटैटो यह जीजी प्लांट है कि देखिए कि देखिए प्लांट का और मुझेंड़ा का वराइटी है यह देखिए रबर प्लांट यह बहुत ही प्लांट है बहुत सुंदर है इसका पत्ता भी अज मैं यहां से जेट और रबर प्लांट और रिड लिपिश्टी के अगली माले ने आई हूँ यह देखिए यह मुझेंड़ा का बहुत भराइटी है पिंक है वाइट है यह देखिए यह देखिए बेगम क्या बोलते हैं इसको बेगम बहार बोलते हैं कि यह देखिए इसका इससाइड रेड और इधर इस तरह का डिजाइन बना हुआ है यह दो ड्रेशिना का ही विराइटी है और दिखिए एक जोरा है और यह भी मुझेंड़ा है पिंक वाला और यह मुर्पंखी है यहां यही है कि इनके पास जो भी पौधा है वो लाइन से एक ही तरह का एक ही जगा लगा हुआ इसलिए आपको खरीदने में या देखने में परिशानी नहीं होगी एक यहां भी है जेट का यह देखिए यह तो क्रिश्मस ट्री है और यह यहां पे चांदनी का सारा वेराइटी रखा हुआ है यह साइद चंपा है चंपा है और उधर करोटन है बहुतों का तो नाम मुझे नहीं फर्ताप टेंड और साम भी हो रहा है पता नहीं आप लोग पाम है यह देखिए यह फर सिंगार का पौधा और बेर तक का पौधा यह लोग रखे है यह देखिए फाइकस है कि पाइकस है अमरेला का पाम कहीं है चाइना पाम का एक वहराइटी यहां है और यह देखे यह मुशंडा का है यह भी अच्छा लग रहा है यह देखे यह कड़ी पत्ता है यहाँ फिर मोर पंखी है और बहुत अच्छा लग रहा है फ्रेंड मुझे पता था इस नरसरी के बारे में लेकिन मैं कभी आये नहीं थी आज फर्स्ट चांस आई हूँ तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ पर मुझे तो जाने ही का इच्छा नहीं हो रहा है जब भी मैं नरसरी आती हूँ तो मुझे जाने की इच्छा नहीं होती है यह देखे यह देखे फ्रेंड्स और यह देखे निम्बू है फ्रेंड्स देखे किते सुन्दर लग रहे दिख रहे हूंगे आपको यह देखें निम्बू फला भी है बहुत सुन्दर है फ्रेंड्स सारे पौदे यहाँ पे बहुत ही अच्छे हैं और हेल्दी भी है बहुत सुन्दर है यह देखें इधर तो पाम ही पाम है जहां तक आपका नजर जा रहा है देखिए पाम ही पाम है पाम का वेराइटी है वाव इधर देखिए इधर फ्रूट्स का है आम का पौधा है उधर भी पाम है उधर भी पाम है और पता नहीं यहाँ पे तो यह लोग घास पूस काट के रखे हैं यह देखे पाम है धर मैं निगू सुँगी बहुत जंगल जैसा है पाम का बहुत सारे एक साथ रखे हैं यह देखे फ्रेंड्स चलते चलते मैं थोड़ा सा दिखा दे रही हूं आपको विजिट करा दे रही हैं यह देखे और आगे बढ़ते हैं इस तरह से यह देखे यह रबर प्लांट का ही एक वेराइटी है अच्छा लग रहा है यह भी नसंदर लग रहा है इसका पत्ता अगले वीडियो में और आपसे लोगों से अनुरोध है कि इसे लाइक और सस्क्राइब जरूर कर लिजेगा फ्रेंड्स ताकि मैं फिर से अगला वीडियो बनाऊं इससे प्रेरी थोकर कि आप लोग मेरे वीडियो को पशंद कर रहे हैं यह देखिए इसे इधर कठल का है और यह आम का है यह फिर पाम है इधर लेडि पाम है ओके वाइफ फ्रेंड्स फिर मिलेंगे अगले वीडियो में बाइबाइ